हेलो प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप सब? होप आप सभी भी बहुत अच्छे से होंगे। सो, इस वीडियो और ब्लॉग को स्टार्ट कर रहे हैं हम त्रिशिका के साथ। सो, यहाँ पर त्रिशिका खूब मस्ती कर रही है। वो आ, सारे अल्फ़ाबेट्स एक्चुअली लगा रही है, उसको सारे अल्फ़ाबेट आते हैं, काफ़ी कुछ उसे पोएम्स भी आ गई हैं। अब वो काफ़ी कुछ नई नई चीज़ें सीख रही है, कभी आपके साथ भी शेयर करेंगे। सो, यहाँ पर वो बस कुछ नीचे रख रही है, कुछ बताने आती है, कुछ पूछती है, ऐसे करके वो खेलती रहती है अपना। सो, यहाँ पर बस वो खेल रही है और वो देख रही है कि मम्मा शायद रिकॉर्ड कर रही हैं, इसलिए वो थोड़ी कॉन्शियस हो जाती है फिर। सो यहाँ वहाँ देखने लगेगी या कुछ और करने लगेगी, जो उसे करना है वो नहीं करती है। सो यहाँ पर बस वो अपना खेल रही है और उस पर एक्चुअली अब वो बड़ी हो रही है ना, तो काफ़ी ध्यान देना पड़ता है, कभी वो कहीं हाथ ना डाल दे कोई चीज़, जैसे प्लगइन यहाँ पर नीचे होते हैं, आप देख सकते हैं साइड में है, तो कभी कोई चीज़ उसमें ना डाल दे, ये सारी चीज़ें काफ़ी देखना पड़ती हैं। इसलिए बार बार जाके ना त्रिशिका को चेक करना पड़ता है कि वो क्या कर रही है। सो यहाँ पर बस वो अपनी शैतानी खूब कर रही है और यहाँ पर अपने कुछ बेबी राइम्स हमने एक्चुअली लगाए हैं, तो वो वो भी देखती जाती है, साथ में आके मम्मा के साथ भी कुछ कुछ कर लेती है, शैतानी या काम जो भी है वो काम क्या करेगी, वैसे शैतानी करती है वो, वो ना करे तो काफ़ी काम हमारा ही कम हो जाए, लेकिन बस वो खूब शैतानी करती है। लेकिन कोई बात नहीं, बच्चा बढ़ता है तो शायद शैतानी फिर करेगा ही, उसका माइंड चलता है कि इससे क्या होगा उससे क्या होगा, तो वो बस सारी चीज़ें वही एक्सप्लोर करते हैं बच्चे। सो वो उसी में ही शैतानी होती है और क्या बच्चे बेचारे करते ही क्या हैं, वैसे नहीं बच्चे बहुत कुछ करते हैं। सो यहाँ पर बस वो आ, कर रही है अपना काम, खेल रही है, मम्मा से भी बातें करती है और बस अपना कर रही है। यहाँ पर हम आपके साथ शेयर करते हैं, हम कुछ कुछ चीज़ें लाए थे इस सैटरडे संडे में जाके, एक्चुअली संडे में गए थे शायद या सैटरडे में गए थे। सो यहाँ पर किचन की कुछ चीज़ें हम लेके आए थे, वो आपसे शेयर कर रहे हैं। सो यहाँ पर एक ये आ, आ, स्प्रे है, ऑलिव Oil स्प्रे, जो कि आठ डॉलर के लगभग का है। तो आ, ये एक्चुअली एयर फ्रायर के लिए हम लेके आए, क्योंकि जब एयर फ्रायर में हम Oil को रख डालते हैं ना, तो आ, हम एक्चुअली सीधा ही Oil को यूज़ करते हैं डालने के लिए, तो वो ड्रिज़ल करो तो कहीं ज़्यादा गिर जाता है, कहीं नहीं गिरता है। सो इस इस वजह से हम इस स्प्रे को लाए थे कि इससे काफ़ी इजी हो जाएगा जब एयर फ्रायर में हम इसको यूज़ करेंगे, क्योंकि Oil तो थोड़ा बहुत डलता ही है, लेकिन Oil अच्छे से स्प्रे नहीं होता था सारी चीज़ों में। सो ये काफ़ी हेल्पफुल रहेगा उसके लिए। तो ये काफ़ी मल्टी टास्कर है, इसको ग्रिलिंग में भी आप यूज़ कर सकते हैं, इसको सैलेड में यूज़ कर सकते हैं, ऑब्वियसली एयर फ्रायर में तो फिर ये जाएगा ही जाएगा। सो ये काफ़ी इजी है। और जो लोग सैलेड में भी Oil वगैरह और वो मिक्स बनता है ना, वो बनाते हैं, तो वो बहुत इसमें यूज़फुल रहेगा, अच्छे से स्प्रे हो जाएगा। सो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये थोड़ा सा डिफरेंट स्प्रे है, इसको दबाना नहीं है, इसको थोड़ा आगे की साइड इसका जो इसको आगे की साइड थोड़ा झुका के फिर यूज़ करना। और ये काफ़ी अच्छा है क्योंकि एयर टाइटली बंद हो जाता है, सबसे अच्छी चीज़ इसकी ये थी। तो ये हमें काफ़ी अच्छा लगा क्योंकि जब ढक्कन अच्छे से बंद हो जाए ना तो चीज़ें ज़्यादा अच्छे से सेफ़ रहती हैं। सो बस इसके लिए हम ये लेके आए हैं और ये हमें काफ़ी एक्साइटिंग लगा। आप देखो ये काम कैसा करता है, लेके तो हम आ गए हैं। <laughs> अभी कभी यूज़ करेंगे तो फिर इसका रिव्यू वैसे भी हम आपके साथ शेयर करेंगे। और अगर इन चीज़ों का लिंक हमें मिल जाएगा तो अमेज़ोन से तो हम आपके लिए वो भी नीचे डिस्क्रिप्शन में ऐड कर देंगे। कभी आप, आपको भी कुछ बाय करना है तो आप बिल्कुल उस लिंक पे जाके बाय कर सकते हैं। और यहाँ पर हम ये लाए थे ग्रीन टी के लिए, सो ये लगभग तीन डॉलर का था तो हम ये दो लेके आए थे। एक आ, ये पिंक कलर का है और एक और है जो वो ग्रीन कलर का है। सो ये दो कलर में हम लेके आए थे। आउल काफ़ी क्यूट लगे हमें और ये स्ट्रेनर जो है ना इसमें अंदर ग्रीन टी आप भर सकते हैं और इसको बढ़िया से लॉक कर दें और आ, ये जो आउल है ना ये टक हो जाएगा कप में बहुत ही इजीली। इसमें अंदर आप ग्रीन टी रख सकते हैं और बढ़िया गरम गरम पानी में। और क्योंकि ये स्टेनलेस स्टील है ना तो ये इसमें कोई प्रॉब्लम भी नहीं है कि लाइक अगर आप खुली वाली ग्रीन टी कभी लाते हैं इसको आप टक कर सकते हैं कप में अंदर और बस ये अंदर कप के अंदर ये चली जाएगी। इसको आउल को आप कप के कप में ऊपर टक कर दें तो इजीली ये कप के अंदर रह जाएगी। और यहाँ पर ये कुछ ग्लास स्टेन कंटेनर है, सॉरी, सो ये ग्लास फूड स्टोरेज कंटेनर है जो कि हम लेके आए। हमें काफ़ी अच्छे लगे क्योंकि आ, इनके डिस्क्रिप्शन में काफ़ी अच्छी चीज़ें थी। एक तो ये डिस डिश वॉशर सेफ़ है तो ये काफ़ी यूज़फुल लगे हमें क्योंकि डिश वॉशर में इजीली चले जाएंगे। आ, तो ये काफ़ी अच्छा लगा हमें, डिश वॉशर सेफ़ चीज़ें हों तो काफ़ी सही रहता है। और ये दो कलर हम लाए थे जैसा कि हमने आपको बताया। सो ये और इसके साथ हमने ये स्प्रे लाए, इसका भी हमने आपको बता दिया। और जो ये जो स्टे कंटेनर है वो ग्लास फूड स्टोरेज कंटेनर है जो कि काफ़ी यूज़फुल है क्योंकि ये डिशवॉशर सेफ़ हैं, लीक प्रूफ हैं, फ्रीज़र सेफ़ हैं और ये माइनस फोर्टी डिग्री तक इनको हम यूज़ कर सकते हैं डीप फ्रीज़र में, अवन सेफ़ हैं ये। और थर्मल जो शॉक होता है ना वो भी आराम से ये झेल ले जाएंगे और ऑब्वियसली माइक्रोवेव सेफ़ तो ये हैं ही। बस इसको लिड को हटा के आप किसी भी चीज़ में यूज़ कर सकते हैं इसको इजीली। और लिड एक्चुअली जब डीप फ्रीज़र में जाएंगे तो ऑब्वियसली फिर लिड के साथ ही जाएंगे। सो ये है। और यहाँ पर ये आप देख सकते हैं कि ये सारी चीज़ें हम लेके आए थे। सो आपके साथ यही शेयर करना था। और जो भी चीज़ों के लिंक हमें मिल जाएंगे अमेज़ोन वाले वो हम आपके साथ शेयर कर देंगे। इन केस कभी आपको भी लेना है तो आप ले सकते हैं सेम जो चीज़ें हैं वो। वैसे ये जेनी कुक के हैं जो कंटेनर हैं ये काफ़ी अच्छे लगे क्योंकि ये लीक प्रूफ भी हैं। सो डीप फ्रीज़र वगैरह सब में ये यूज़ हो जाएंगे, इसलिए हमें काफ़ी अच्छे लगे।
सो बस यहाँ पर आपके साथ यही शेयर कर रहे हैं। अब आगे चलते हैं, आपके साथ एक बढ़िया सी रेसिपी शेयर करते हैं जो कि है Chowmein की रेसिपी। सो यहाँ पर हमने ये जो रेड लेंटर हो लेंटल होती है ना, लाल जो दाल होती है, मसूर की दाल बोलते हैं उसको, तो उसके हमने एक्चुअली ये बनाए हैं Chowmein. सो यहाँ पर जैसा कि डिस्क्रिप्शन में ऐड हो वैसा आप इसको बॉईल कर लें। सो सभी का एक्चुअली सेम ही होता है, पानी में इसको बॉईल करें, थोड़ा सा बाद में Oil को ड्रिज़ल कर दें। हमने Oil को बाद में ड्रिज़ल नहीं किया इसमें, हम थोड़ा Oil कुकिंग में ही ज़्यादा थोड़ा सा ऐड कर लेंगे। सो यहाँ पर हमने चॉप कर रखी है डिफरेंट कलर की शिमला मिर्च, थोड़ी सी हमने कैबेज को काट के रखा है लंबा लंबा, थोड़ी सी हमने गार्लिक और जिंजर लिया है उसको भी चॉप किया है, थोड़ा सा टोफू लिया है उसको बाइट साइज़ में चॉप किया है, और थोड़ी सी हमने प्याज ली है उसको लंबा लंबा काटा है। सो इतनी ये सारी चीज़ें हैं जो कि हमने Chowmein में यूज़ करनी है। सो यहाँ पर एक पैन ले लेते हैं, बेसिकली हमने वही पैन लिया है जिसमें हमने बॉईल किया था Chowmein को। और यहाँ पर थोड़ा सा ऑलिव Oil लेंगे, मतलब थोड़ा इन द सेंस जितना आप चाहें यूज़ कर सकते हैं, और इसको थोड़ा सा अच्छा गर्म कर लें क्योंकि हमने वहाँ ऑलिव Oil कुकिंग में यूज़ नहीं किया था Chowmein की, इसलिए हमने थोड़ा सा अच्छा Oil Oil डाला है। आप चाहें तो बिल्कुल कम भी ऐड कर सकते हैं। सो यहाँ पर सबसे पहले हमने जिंजर गार्लिक ऐड किया, थोड़ा उसको दो सेकंड सेका और इसके बाद हमने प्याज को ऐड किया। प्याज को ऐड करते ही नमक को ऐड कर दिया, जिससे कि ये प्याज अच्छे से कुक भी होगी और ये खुल भी जाएगी फटाफट से। सो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि नमक को जैसे ही ऐड करेंगे ना और चलाएंगे तो प्याज बढ़िया से खुल जाएगी। सो बस उसको भी हमने करके और बस थोड़ा सा ढक्कन लगा दिया, जिससे कि ये थोड़ी सी अच्छे से कुक हो। बहुत ज़्यादा कलर चेंज नहीं करना पड़ता हमें चाइनीज़ कुकिंग में। सो बस यहाँ पर इसके बाद हमने ऐड किया है टोफू, और टोफू को भी दो सेकंड के लिए टॉस करके और ढक देंगे, जिससे कि सारे जो सीजनिंग है सब एक साथ अच्छे से मिल के मिक्स हों। सो यहाँ पर हमने ये मैगी की सीज सीजनिंग ऐड की है, इससे काफ़ी टेस्ट इन्हेंस हो जाता है। सो अगर आपके पास नहीं है तो आप बिल्कुल जो Soya Sauce होती है ना, सिर्फ वही भी डाल के ऐड कर सकते हैं। अदरवाइज़ आपके पास जितनी सॉसेज है थोड़े थोड़े सभी डाल लें। सो यहाँ पर ये Soya Sauce भी हमने ऐड कर दी, थोड़ा सा इसको भी चला देंगे। और सॉसेस में एक्चुअली नमक ऑलरेडी होता है, सो नमक आप बड़े ध्यान से डालें, थोड़ा कम ही रखें। और इसके बाद हमने ऐड किया है यहाँ पर tomato ketchup. So tomato ketchup आप किसी भी उसका ले सकते हैं, बट Tomato ketchup इसमें ज़्यादा जाएगा क्योंकि हम इसमें एक्चुअली ऐड नहीं कर रहे कोई और आई मीन सॉसेस। आप चाहे तो ग्रीन सॉस भी यूज़ कर सकते हैं और जो काफ़ी सॉसेस आते हैं, आप थोड़े थोड़े सा, बहुत सारे सॉसेस ऐड कर सकते हैं, chilli sauces, green chilli sauces और विनेगर। हमने एक्चुअली इसमें बहुत सारी चीज़ें ऐड नहीं की हैं। बेसिकली दो एक चीज़ के साथ हमने इसको बना के तैयार किया, बट ये बहुत टेस्टी बना था। और एंड में हम यहाँ पर ऐड कर देंगे इसमें जो हमने डिफरेंट कलर की शिमला मिर्च capsicum काट के रखी हैं वो, और एंड में यहाँ पर थोड़ा सा कैबेज हमने ऐड किया है जो काट के रखा था। सो बस ये सारी सब्जियाँ जब ऐड हो जाएंगी ना तो दो सेकंड के लिए इनको बढ़िया से हाई फ्लेम पे कुक करेंगे, क्योंकि बहुत ज़्यादा इनका ना तो कलर चेंज होना चाहिए और ना बहुत ज़्यादा इनको पकाना है हमें कि गलाना है। थोड़ा बाइट होना चाहिए सब्जियों में, तभी चाइनीज़ कुकिंग अच्छी लगती है। सो बस यहाँ पर हम देख लेते हैं कि हमारी जो Chowmein है वो अच्छे से पकी कि नहीं। सो बस उठा के देखते हैं और ऐसे ही नाखून से कट करेंगे ना तो ईज़िली हो जाएगी। तो बस इतनी ही, हमें बहुत ज़्यादा इसको नहीं कुक करना है वरना वो अच्छी नहीं लगती, गली गली से लगती है। सो बस यहाँ पर वो भी हमने ऐड कर दिया Chowmein को सारी चीज़ सब्जियों के साथ, और अब अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। थोड़ी देर इसको ढक के पकाएंगे तो जो जो एक्स्ट्रा वाटर नीचे जाएगा सब्जियों का सबका, वो सारा सूख जाएगा और ये बहुत ही जल्दी से तैयार हो जाएगा जब थोड़ा ढक के पकाएंगे इसे। सो यहाँ पर ये ऑलरेडी डन हो चुका है। अब हम इसमें थोड़े से थोड़ा सा सॉस और ऐड करेंगे, केचप एक्चुअली, क्योंकि हमने यहाँ पर बहुत सारे सॉसेस ऐड नहीं किए, तो थोड़ा सा खट्टापन ऐड करने के लिए थोड़ा सा केचप हम और ऐड करेंगे इसमें। लेकिन आप चाहें तो शेज़वान सॉस और काफ़ी, जैसा कि हमने पहले ही बोला, काफ़ी सॉसेस और होते हैं, चिली विनेगर, विनेगर, आप सब कुछ ऐड कर सकते हैं। बट हमने यहाँ पर इसे बहुत ही सिंपल रखा है, बट ये बहुत ही डिलीशियस बना था। अगर आप चाहें तो एक बार इसे अपने घर में ज़रूर ट्राई करें। आपको ये रेसिपी अगर पसंद आई हो so please hit the like button and subscribe this channel. और जैसा कि हमने आपसे बोला कि अगर जो भी चीज़ें हम लाए हैं उनके हमें लिंक अमेज़ोन के हम आपके साथ ज़रूर शेयर कर देंगे। सो अगर आप चाहें तो वहाँ से उसको बाय कर सकते हैं। और thank you so much for watching.